Hello friends, welcome back to Senty Roy channel. मैं हूं आपका दोस्त senty roy. तो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत अमेजिंग वीडियो लेके आया हूं। आज की मेरी वीडियो का सब्जेक्ट है photo collage maker version 9.5। आज मैं आप लोगों को एक सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कर रहा हूं। इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के Collage बना सकते हैं। अब Collage क्या होता है, काफ़ी सारे लोग जानते हैं कि Collage क्या होता है, लेकिन मैं फिर भी आपको समझाना चाहता हूँ जिसको नहीं पता है। Collage का मतलब होता है काफ़ी सारी फ़ोटो को मिक्स करके एक पेज में डिज़ाइन करना और उस डिज़ाइन को प्रिंट आउट करना, उस चीज़ को बोला जाता है Collage. यहाँ पे मैं कुछ सैंपल आपको शो कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आप लोग सैंपल देखने के बाद समझ ही गए होंगे। डेफिनेटली आपके पास अगर स्टूडियो है तो काफ़ी सारे काम आते होंगे Collage के लिए। तो आप क्या करते होंगे कि फोटोशॉप से बनाते हैं, अपना टाइम बहुत ज़्यादा लगाते हैं उसके अंदर। उसके बाद आप लैब से प्रिंट आउट निकाल के अपने पार्टी को देते हैं। अगर आप आउटडोर का काम करते हैं तो आपकी पार्टी ने कभी ना कभी तो आपको बोला ही होगा कि Collage में जो बना के आप दो। आपको क्या करना पड़ता है कि Collage आप खुद तो बनाते नहीं है, आप देते हैं या तो स्टूडियो को या तो फिर लैब को। इस सिचुएशन में आपको काफ़ी सारे पे करना पड़ जाता है पैसे स्टूडियो वाले को या तो फिर लैब वाले को, जो कि आपका डिजाइन बना के देता है। उसके बाद आपको फिर प्रिंट आउट के लिए भी अलग से पैसा देना पड़ता है। क्यों ना ऐसा किया जाए कि आप खुद से अपना डिज़ाइन बनाओ। अगर आपको एक सॉफ्टवेयर आ जाता है, उस सॉफ्टवेयर की मदद से अगर आप खुद से डिज़ाइन बना सकते हैं तो आपका पैसा भी बचेगा और आपका टाइम भी बचेगा, जिससे कि आपकी डिजाइनिंग का जो एक्सपीरियंस है वो भी बढ़ेगा और आपको जो टाइम बचेगा उस टाइमिंग पे आप अपना कुछ दूसरा काम करके आप पैसा अर्न कर सकते हैं। तो बेसिकली मेरा कहने का मतलब इतना ही है कि आज मैं आप लोगों को जो सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कर रहा हूँ, ये सॉफ्टवेयर आपकी पूरी हेल्प करेगा Collage बनाने के लिए। क्योंकि जैसे आप मार्केट में आज की डेट में Collage बनते हैं, शेप वाले Collage, टेक्स्ट वाले Collage, या तो फिर काफ़ी सारी फोटो को मिक्स करके Collage बनाया जाता है। आजकल तो कुछ ऐसे Collage बन रहे हैं कि एक शीट में सिर्फ 4 से 5 फोटो रहती है, बाकी बैकग्राउंड दिखाई देता है। तो हर एक टाइप के Collage आप यहाँ पे बना सकते हैं। अगर आप स्टूडियो वाले हैं तो आपको पता ही होगा कि कितना ज़्यादा टाइम लगता है हम लोग को Collage बनाने में एक फोटोशॉप के अंदर। तो हम लोग को अगर कोई सॉफ्टवेयर मिल जाए जिसकी मदद से हम लोग Collage बहुत फास्ट बना सकेंगे तो इससे ज़्यादा बेस्ट हो नहीं सकता। सबसे पहली बात है कि आज मैं आप लोग को इस वीडियो के अंदर सारी चीज़ें बताने वाला हूँ कि सबसे पहले कि सॉफ्टवेयर आपको कैसे मिलेगा, दूसरा नंबर सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कैसे करना है, तीसरा नंबर सॉफ्टवेयर के अंदर काम कैसे करना है। तो ये तीनों चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ वीडियो को आप पूरा जरूर वॉच करें। तो हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करते गाइस। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस सब्जेक्ट से रिलेटेड, अगर आप स्टूडियो वाले हैं या फिर नहीं है, अगर आप आउटडोर वाले हैं या नहीं है, या फिर आपका फोटोग्राफी से रिलेटेड काम नहीं है, आप कोई दूसरे लाइन के हैं लेकिन आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको हल्का सा भी इंटरेस्टेड है तो आप ये वीडियो पूरा वॉच कर सकते हैं, ये सॉफ्टवेयर आपके लिए भी काम आएगा। तो गाइस हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करते, सीधा चलते हैं अपने सब्जेक्ट की तरफ। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि सॉफ्टवेयर आपको कैसे मिलेगा। सबसे पहली बात यह है कि जो सॉफ्टवेयर मैं आपको आज प्रोवाइड कर रहा हूँ ये पेड वर्जन है, लेकिन बहुत ज़्यादा अमाउंट आपको पे नहीं करना है, सिर्फ इसके लिए आपको टू हंड्रेड रुपीज़ पे करने होंगे। अगर आपको दो सौ रुपये के अंदर अगर आपको एक सॉफ्टवेयर मिल जा रहा है जिस सॉफ्टवेयर की मदद से आप काफ़ी सारा पैसा अर्न कर सकते हैं, तो ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि सिर्फ दो सौ रुपये के अंदर आपको मार्केट में कुछ भी नहीं मिलेगा। लेकिन अगर दो सौ रुपये में आपको एक ओरिजिनल सॉफ्टवेयर पूरे डाटा के साथ अगर मिल जाता है जो कि लाइफ टाइम आप यूज़ कर सकते हो, तो लाइफ टाइम उस दो सौ रुपये से आप काफ़ी सारे पैसे जनरेट कर सकते हो। ये आपको पता ही होगी ये वाली बात। तो आपको इसके लिए दो सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। कैसे आपको पे करना है, कैसे बाय करना है, मैं आपको अभी बता रहा हूँ। ऑनलाइन कैसे बाय करना है आपको, ठीक है। बाय करने के दो तरीके हैं। एक तो आप मेरी वेबसाइट के थ्रू बाय करें, दूसरा तरीका, डायरेक्टली आप मेरे से गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू बाय कर सकते हैं मेरे व्हाट्सअप से कॉन्टैक्ट करके। आपको इस वीडियो के अंदर काफ़ी जगह मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिख जाएगा। ये कॉन्टैक्ट नंबर जो दिख रहा है आपको इस वक्त, ये कॉन्टैक्ट नंबर व्हाट्सअप का है। आप व्हाट्सअप के थ्रू मेरे से कॉन्टैक्ट करके सॉफ्टवेयर को डायरेक्टली बाय कर सकते हैं मेरे से, या तो फिर इस वीडियो को पूरा वॉच करते रहेंगे, जैसे कि मैं आपको अभी बताने वाला हूँ कि ऑनलाइन आपको कैसे बाय करना है। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपको इसको ऑनलाइन बाय करना है इस वीडियो को देखने के बाद, तो आपको क्या करना होगा, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन एरिया में जाना होगा आपको। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको शो कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मेरा ही चैनल है, यहाँ पर लिखा हुआ है senty roy, ठीक है। तो ये मेरा चैनल है। यहाँ से मैं कोई से भी एक वीडियो पे क्लिक करता हूँ, जस्ट लाइक आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के तौर पर। तो यहाँ पे मैं जैसे कि ये तीसरे नंबर का जो वीडियो है इस पर क्लिक कर रहा हूँ, आपको सिर्फ समझाने के लिए। ये जो मेरा वीडियो यहाँ पे प्ले हो गया, तो मान लो कि जो आप अभी वीडियो देख रहे हो वो यही वाला वीडियो है। तो आपको अभी क्या करना है, जैसे कि मेरा वीडियो चल रहा है, वीडियो चलने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे डाउन करना है। डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे शो मोड दिखाई देगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। लेकिन क्लिक करने से पहले आप यहाँ पे सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं या फिर आप मेरे चैनल सब्सक्राइब आपने नहीं किया तो आप यहाँ पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन आएगा, बेल आइकन आप जरूर दबा लेंगे। तो यहाँ से हम लोग शो मोड पे चलते हैं। जैसे आप शो मोड पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक लंबी सी लिस्ट खुल जाएगी। यहाँ पे आपको लिखा आएगा Follow me. अगर आप मुझे सोशल मीडिया में फॉलो करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सारे लिंक दिए हुए हैं फॉलो करने के लिए, WhatsApp group, Telegram group, Instagram का ग्रुप और फेसबुक का पेज, और यहाँ पे मेरी दो वेबसाइट का लिंक भी दिया हुआ है। यहाँ पे एक लिंक और आपको दिखाई देगा, यहाँ पे लिखा हुआ है माई सेकंड चैनल। अगर आप मेरे सेकंड चैनल के लिए इंटरेस्टेड है तो यहाँ पे लिंक है। उसका थोड़ा सा मूव डाउन और करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डाउनलोड लिंक यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड लिंक है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ब्लू कलर का लिंक है, आपको इसी लिंक के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है गाइस। जैसे आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे मेरे इस वाले पेज पे। इस वाले पेज पे पहुंचने के बाद आपको करना है थोड़ा सा मूव डाउन। ये मेरी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको मूव डाउन करना है। मूव डाउन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके सब्जेक्ट का नाम आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा, Photo Collage Maker version 9.0। थोड़ा सा और नीचे डाउन करेंगे तो आपको उसकी इमेज दिखाई देगी, थोड़ा सा और नीचे करेंगे तो आपको थंबनेल दिखाई देगा, फिर आपको एक डाउनलोड बटन भी दिखाई देगा। आप इस बटन को प्रेस कर सकते हैं इसको बाय करने के लिए। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा और बता देता हूँ, अगर थोड़ा सा और नीचे करेंगे तो आपको इस सॉफ्टवेयर का कुछ सैंपल दिखाई देंगे, कुछ आपको इसका डिस्क्रिप्शन एरिया दिखाई देगा, कुछ पढ़ना चाहेंगे तो आप पढ़ सकते हैं, और आपको हर एक इमेज के नीचे आपको डाउनलोड बटन दिख जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़ा सा ये डाउनलोड बटन है। अब वैसे अगर आप पढ़ना चाहें इस सब चीज़ को, अगर आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं, अदरवाइज़ किसी भी डाउनलोड बटन पर आप क्लिक करेंगे, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी चीज़ दिखाई दे रहा है, और ये डाउनलोड बटन मैंने आपको हर एक इमेज के नीचे दे दिया। तो मान लेते हैं कि चलो यहीं से हम लोग इसको प्रेस कर देते हैं। जैसे आप इसको प्रेस करेंगे, प्रेस करते के साथ आप इस वाले पेज पे पहुंच जाएंगे। इस वाले पेज पे भी आपको यहाँ पर डिजाइन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे भी कुछ चार पांच सैंपल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे मेरे को सैंपल डाले हुए हैं, और यहाँ पे आपको इसका प्राइस दिखाई देगा, दो सौ रुपये प्राइस है। यहाँ पे आपको बाय now लिखा हुआ है और यहाँ पे सॉफ्टवेयर का जो है नाम है वो आ गया। अगर नीचे करते हैं तो इस सॉफ्टवेयर का डिस्क्रिप्शन एरिया है, आप अगर इसको पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, काफ़ी सारा कंटेंट में लिख के दिया हुआ है, और अगर नहीं पढ़ना चाहें तो डायरेक्ट आप इसको बाय कर सकते हैं। तो बाय करने के लिए क्या करना होगा, आपको यहाँ पे बाय now पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इस वाले पेज पर आ जाएंगे। इस पेज में आपसे पूछ रहा है नाम, ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर। आपको ये तीनों चीज़ें बिल्कुल परफेक्ट भरनी है, बिल्कुल राइट भरनी है। राइट इसलिए भरनी है क्योंकि जब आपके पास ये सॉफ्टवेयर आएगा तो ये बाय मेल ही आएगा, तो आपको ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर और आपका नाम बिल्कुल सही भरना होगा। लेकिन आप लोगों को समझाने के लिए मैं यहाँ पे डेमो के तौर पे कुछ भी डाल देता हूँ और ये मैं आपको फैक्ट डाल के दिखा रहा हूँ सिर्फ समझाने के लिए, लेकिन आपको यहाँ पे बिल्कुल सही डालना है। तो यहाँ पे मैंने फ़ोन नंबर भी फैक्ट डाल दिया है। मान लेते हैं कि आपने अपनी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल कर दी है। फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके पास ये वाला एक स्क्रीनशॉट आ जाएगा, जिसके आप जानते हैं ये क्यूआर कोड है। आप अगर गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम यूज़ करते हैं तो इस वाले कोड को स्कैन करके आप पे कर सकते हैं। जैसे आप पेमेंट डन करेंगे उसी वक्त ये सॉफ्टवेयर आपका डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम से पे नहीं करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग से पे करना चाहते हैं, तो थोड़ा सा मूव डाउन करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा आपके पास मोर पेमेंट ऑप्शन। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन आते हैं, net banking, wallet, pay later और एनईएफटी बैंक ट्रांसफर। तो डेफिनेटली आप एनईएफटी बैंक ट्रांसफर करेंगे। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पे बैंक के ऑप्शन आ जाएंगे कि आप एसबीआई से करना चाहते हैं, आईसीआईसीआई से करना चाहते हैं, एचडीएफसी से, एक्सिस से, कोटक से या तो फिर पंजाब से। अगर इन छः में से आपका बैंक कोई भी नहीं है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे ऐसे क्लिक करेंगे तो इंडिया के जितने भी बैंक है वो आपको यहाँ पे शो कर जाएंगे। उसके बाद अपने हिसाब से आप पेमेंट कर सकते हैं। जैसे आप पेमेंट डन करते हैं तो उसी वक्त ये डाउनलोड हो जाएगा। अगर मान लेते हैं कि पेमेंट डन होते के साथ ही अगर आपका नेट कट गया, लाइट कट गई, कंप्यूटर बंद हो गया, तो आपको डरने वाली बात नहीं है। आपने वहाँ पे स्टार्टिंग में अपना ईमेल एड्रेस डाला था जो कि राइट था। अगर आप राइट ईमेल एड्रेस डालते हैं तो आपके पास जैसे यहाँ पे पेमेंट डन होती है, अगर बाई चांस डाउनलोड नहीं हो पाया किसी कारण से, लाइट कट गया आपकी या फिर कंप्यूटर बंद हो गया, तो वहाँ से आपको कंपनी से ऑटोमेटिकली मेल भी जाएगी। आपकी मेल पे लिंक होगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि बहुत ईजी होगा। तो गाइज़ ये तो था इसको बाय करने का तरीका। इसको आप जरूर बाय करें, सिर्फ दो सौ रुपये है। दो सौ रुपये के अंदर आपको एक अमेजिंग सॉफ्टवेयर मिल जा रहा है जिसकी मदद से आप बहुत सारे पैसे अर्न कर सकते हैं। तो ये आपके लिए बहुत बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, तो प्लीज़ आप इसको जरूर बाय करें। तो अभी हम लोग चलते हैं कि सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कैसे करेंगे। ठीक है गाइस, यहाँ से आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने सॉफ्टवेयर को यहाँ पे रखा हुआ है। जैसे आप इसको बाय करते हैं, डाउनलोड करते हैं, तो डाउनलोड के बाद आपका ये वाला विनरार की फाइल आ जाएगी। ये विनरार की फाइल का जो साइज़ है वो दो सौ एम बी है। ठीक है गाइस, अगर आपने इसको डाउनलोड कर लिया, बाय कर लिया है, तो आपको क्या करना है, यहाँ से बिल्कुल ध्यान से देखना है। यहाँ से आपको समझना है कि कैसे इंस्टॉल करना है, ये चीज़ आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो आपको क्या करना है, ये विनरार की फाइल है, आप इसको डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आपके पास ये वाला डैशबोर्ड आ जाएगा। ये एक विनरार का डैशबोर्ड है, यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सट्रैक्ट टू, आपको ये प्रेस करना है। जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो आपका ये छोटा सा एक पैनल खुल जाएगा। इस पैनल में ये आपसे पूछ रहा है जो फाइल आप अभी एक्सट्रैक्ट करने जा रहे हैं वो अगर किसी दूसरे या तीसरे लोकेशन में एक्सट्रैक्ट करनी है, जैसे कि C drive, D drive, E drive, F drive या फिर किसी फोल्डर में, तो यहाँ से आप अपने डायरेक्टरी को सिलेक्ट करके यहाँ से आप ओके करेंगे। लेकिन मैं जस्ट लाइक आपको समझाने के लिए मैं डेस्कटॉप पर ही इसको ओके कर रहा हूँ। ये मैंने इसको ओके कर दिया। ओके करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी फाइल एक्सट्रैक्ट हो रही है। इवन मेरी फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। एक्सट्रैक्ट होने के बाद जो विनरार का डैशबोर्ड है आप इसको कर देंगे क्लोज। कभी कभार ऐसा होता है कि जब हम लोग इस विनरार को एक्सट्रैक्ट करते हैं तो किसी किसी कंप्यूटर में एरर आता है आर्चिव नॉट फाउंड का या तो फिर डैमेज का। अगर आपके पास भी एरर आएगा तो इसका मतलब यह है कि आपके विनरार को अपडेट करना होगा। विनरार अपडेट करने के लिए आप मेरी वेबसाइट पर जा सकते हैं W W W dot senty roy dot.
com, तो वहाँ पे विनर का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं या तो फिर गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दो एम बी की फाइल होती है। तो मान लेते हैं कि आपने एक्सट्रैक्ट कर लिया। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपका ये वाला फोल्डर आ जाएगा। मैं यहाँ पे रख लेता हूँ इसको, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। ये विनरार तो वो है जो कि आपने मेरे दिए लिंक से डाउनलोड किया होगा, जो कि ऑटोमेटिक डाउनलोड हो गया होगा पेमेंट डन करने के बाद। उसके बाद जब आप इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे तो आपको ये वाला फोल्डर आ जाएगा। तो सबसे पहले मैं फोल्डर के अंदर लेके जा रहा हूँ। फोल्डर के अंदर आपको काफ़ी सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं। सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो ये सॉफ्टवेयर है इसका खुद का पैनल है। खुद का पैनल का मतलब यह है कि इस सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए आपको किसी दूसरे सॉफ्टवेयर में निर्भर नहीं होना होगा। अगर आपका फोटोशॉप है चाहे नहीं है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस सॉफ्टवेयर का खुद का पैनल है तो आपको सिर्फ ये सॉफ्टवेयर ही चलाना है, इस सॉफ्टवेयर के अंदर ही आपका सारा काम डन हो जाएगा। तो जैसे कि ये मैंने फोल्डर खोला, आपको सबसे पहले दिखाई देगा की, यहाँ पे की फाइल है इस सॉफ्टवेयर की, यानी कि सीरियल नंबर वगैरह है। उसके बाद है सेटअप, इस सेटअप की फाइल है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो येलो कलर का आइकन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे तीन आइकन दिखाई दे रहे हैं, ये तीनों मेरी वेबसाइट के आइकन है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं काफ़ी सारी रिसोर्स या फिर सॉफ्टवेयर या फिर काफ़ी सारी चीज़ें फ्री में डाउनलोड करने के लिए, तो ये मेरी तीन वेबसाइट है, इन तीनों वेबसाइट पे आप विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको काफ़ी सारे ग्राफिक डिजाइनिंग से रिलेटेड रिसोर्स फाइलें, प्रीसेट वगैरह, एक्शन की फाइल वगैरह, मॉकअप फाइल वगैरह, पीएचडी फाइल वगैरह, काफ़ी कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे मिलेगा। और काफ़ी सारे मेरे खुद के सॉफ्टवेयर डेवलप किए हुए हैं जो कि मैं वहाँ पे सेल आउट करता हूँ, तो वो भी आप चेक कर सकते हैं। जैसे कि सब्लिमेशन का सॉफ्टवेयर, एल्बम डिजाइनिंग से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, फोटो एडिटिंग से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, पासपोर्ट से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, ओवरले से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, थ्री टेक्स्ट से रिलेटेड सॉफ्टवेयर, काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर मैंने बनाए हैं जो कि आप इस वेबसाइट में विजिट करके बाय कर सकते हैं। बाय करने का प्रोसेस बिल्कुल सेम ही रहेगा जो कि मैंने आपको बता दिया अभी इस वीडियो में स्टार्टिंग में। तो ये तीनों वेबसाइट मेरी है, आप एक बार इसको विजिट जरूर करें। उसके बाद यहाँ पे एक नोटिस है, ये नोटपैड की फाइल है, इंस्टॉलेशन लिखा हुआ है यहाँ पे। अगर आप डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा कि आपको कैसे इंस्टॉल करना है। अगर आप यहाँ पे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज मैं आपको यहाँ पे बताने भी वाला हूँ। तो अभी क्या करना है, अभी हम लोगों ने सॉफ्टवेयर को बाय कर लिया। बाय करने के बाद डाउनलोड ऑटोमेटिक हो गया, उसको हम लोगों ने एक्सटेंड कर लिया। एक्सटेंड करने के बाद आपको ये वाला फोल्डर आ गया सारे के सारे। इसमें अभी हम लोगों को जो मेन इंपॉर्टेंट है वो है सेटअप और की फाइल। यहाँ पे जो दो फोल्डर है ये इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अभी हम लोग सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेंगे। सॉफ्टवेयर वाले फोल्डर पर डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको एक सेटअप दिखाई देगा, जिस सेटअप में नाम लिखा हुआ है collage maker dot E X E file. इसको आप डबल क्लिक करेंगे। जैसे आप इसको डबल क्लिक करेंगे तो आपसे सिक्योरिटी के लिए येस और नो मांग सकते हैं, तो आप इसको येस कर देंगे। येस करने के बाद आपको एक छोटा सा एक पैनल आ जाएगा। इस पैनल में ये आपसे पूछ रहा है लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए। डेफिनेटली आप इसको इंग्लिश में ही सेलेक्ट करेंगे तो आप इंग्लिश का रखेंगे इसको, आप इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपका डैशबोर्ड कुछ ऐसा चेंज हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपसे पूछा नेक्स्ट, तो यहाँ पे मैं जूम कर लेता हूँ। यहाँ पे नेक्स्ट पूछा है, हम लोग नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे पूछा I accept the agreement, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये लोकेशन है कि ये सॉफ्टवेयर आपका कहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। अगर आप ब्राउज करके चेंज करना चाहते हैं D drive, E drive, F drive या फिर किसी फोल्डर में, तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं, लेकिन छोटा सॉफ्टवेयर है तो आपको यहाँ पे चेंज ना करें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अब यहाँ पर डायरेक्टली इसको नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे दो क्लिक होगा, अगर आपको क्लिक नहीं है तो आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएट डेस्कटॉप आइकन, उसके बाद लिखा हुआ है पिंक प्रोग्राम to task bar, यानी आपका डेस्कटॉप में भी आ जाएगा और टास्क बार में भी आपका इसका आइकन आ जाएगा। ठीक है, मैंने यहाँ पे दोनों जगह पर टिक कर दिया है। यहाँ पे नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद कहीं पे कोई चेंजेस नहीं है, सीधा इंस्टॉल पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके सामने ये सॉफ्टवेयर जो है अभी इंस्टॉल हो रहा है। इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल होने में मुश्किल से मुश्किल 30 सेकंड या 40 सेकंड लगेगा, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा, लेकिन डिपेंड करता है आपके कंप्यूटर की स्पीड के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी जो फाइल है, सारी फाइलें अभी आपकी एक्सट्रैक्ट हो रही है, यानी कि इंस्टॉल हो रही है। जैसे इंस्टॉल हो जाती है उसके बाद हम लोग को करना होगा इस सॉफ्टवेयर को रजिस्टर। रजिस्टर कैसे करना है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको सीखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप सॉफ्टवेयर बाय करते हैं इंस्टॉलेशन के साथ रजिस्टर भी आपको करना ज़रूरी है, क्योंकि रजिस्टर अगर आप नहीं करेंगे तो सॉफ्टवेयर में आप काम जरूर कर पाएंगे लेकिन प्रिंट आउट नहीं निकाल पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट मेरी जो फाइल है वो इंस्टॉल हो गई है, बस डन होने वाली है। और यहाँ पे I think मेरी फाइल जो है वो डन हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डन होने के बाद आपके पास ये वाला डैशबोर्ड आ जाएगा। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे लिखा हुआ है लॉन्च। अगर यहाँ पे आप देख सकें, मैं जूम करता हूँ, लॉन्च पे क्लिक होगा आपका। यहाँ पे लॉन्च पे यहाँ पे क्लिक होगा तो आपको यहाँ से क्लिक हटा देना है। ठीक है गाइस, हटाने के बाद यहाँ पे आपको फिनिश कर देना है। यहाँ पे मैंने फिनिश पे क्लिक कर दिया। फिनिश पे क्लिक करने के बाद अगर मैं इस फोल्डर को मिनिमाइज करता हूँ तो डेस्कटॉप पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका ये वाला आइकन आ जाएगा। मैं इस आइकन को उठा के मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, यहाँ पे मैंने रख दिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला आइकन इंस्टॉलेशन के बाद आपके पास आ जाएगा। अभी हम लोगों को क्या करना है, सॉफ्टवेयर को रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए वापस मैं उसी वाले फोल्डर पर जा रहा हूँ एक्सट्रैक्ट जिसको किया था। यहाँ पे जो की फाइल है यहाँ पे देख सकते हैं, इस की फाइल के ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास एक विनरार की फाइल होगी जिसमें लिखा हुआ की, उसके बाद लिखा हुआ एक रजिस्टर वाली की। इसको आप कॉपी कर लेंगे। ठीक है, यहाँ से राइट क्लिक किया मैंने। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ से आप कॉपी का जो बटन आता है कॉपी पे क्लिक करेंगे। कॉपी करने के बाद इस वाले फोल्डर को मिनिमाइज़ करेंगे और जो इंस्टॉल होने के बाद आपके पास आइकन आया था उस आइकन के ऊपर जाएंगे और उस आइकन के ऊपर राइट क्लिक करेंगे हम लोग। राइट क्लिक करने के बाद जो मेन्यू खुलता है उस मेन्यू में जाते हैं। यहाँ पे आपके पास लिखा हुआ आ जाएगा ओपन फाइल लोकेशन। मेरे पास तीसरे नंबर पे आ रहा है, आपके पास दूसरे नंबर पे, पाँचवें नंबर पे, छठे नंबर पे, कहीं पे भी आ सकता है। तो ओपन फाइल लोकेशन जो आएगा उस पर ऊपर आपको क्लिक करना है। तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फोल्डर खुल जाएगा, जिसके मेरे सामने यहाँ पे खुल गया। ये वो फोल्डर है जिस फोल्डर के अंदर ये वाली फाइलें इंस्टॉल हुई है। तो जो भी आपने कॉपी किया था वो इस एरिया में आपको पेस्ट करना है। तो यहाँ पे जो खाली जगह है इस खाली जगह पे आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपके पास जो पेस्ट ऑप्शन है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका ये वाला मैसेज आ सकता है रिप्लेस के लिए या फिर कंटिन्यूस के लिए। तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू क्लिक करने के बाद आपकी जो फाइल है यहाँ पे आ चुकी है। अब क्या करना है, आपको इस फाइल के ऊपर डबल क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर डबल क्लिक करते हैं तो सिक्योरिटी के लिए येस और नो आपसे पूछ सकता है, तो आप उसको येस पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप इसको येस पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक छोटा सा ये वाला मैसेज आएगा। इस मैसेज पे भी आपको यहाँ पे येस पे क्लिक करना होगा। जैसे आपने येस पे क्लिक किया फिर से आपको एक मैसेज आएगा, इस पर आपको ओके करना है। यहाँ पे आपने इसको ओके कर दिया। ओके करने का मतलब ये कि आपको जो सॉफ्टवेयर है वो इस वक्त सक्सेसफुल रजिस्टर हो गया है, लेकिन एक छोटा सा काम और बाकी है। ठीक है, इस वाले पेज को मैं बंद नहीं कर रहा हूँ। ठीक है गाइस, जो एक्सट्रैक्ट किया था हम लोगों ने यहाँ पे जो देख सकते हैं की वाली फाइल है, इस विनरार को भी अभी हम लोग को एक्सट्रैक्ट करना है। इसको डबल क्लिक करते हैं, एक्सट्रैक्ट टू करते हैं और ओके कर देते हैं। ये एक्सट्रैक्ट हो गया है। इस इस विनरार वाले डैशबोर्ड को मैं कर देता हूँ बंद और जो मेरे पास फोल्डर है इस फोल्डर के अंदर जा रहा हूँ, फिर से फोल्डर उसके अंदर जा रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक ई फाइल आपको दिखाई दे रही है। अब आपको क्या करना है, इस वाले ई फाइल के ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको उसको भी करना है कॉपी। कॉपी कर लिया है। अब इस वाले पेज को मिनिमाइज करते हैं। तो ये वाला जो पेज था आप देख सकते हैं कि ये वाला पेज वही है जो कि हम लोगों ने आइकन के ऊपर राइट क्लिक करके ओपन फाइल लोकेशन पे ओपन किया था। मैं फिर से समझा देता हूँ, मैं इसको बंद कर देता हूँ। तो जो ये आइकन था हम लोग का, आइकन के ऊपर राइट क्लिक किया, ओपन फाइल लोकेशन था उस पर क्लिक कर दिया। तो वापस आ गए हम लोग वो फोल्डर पे। अभी हम लोगों ने ये वाली फाइल पेस्ट करी थी, ठीक है गाइस, आपको याद होगा। अभी हम लोगों ने इसको डबल क्लिक भी किया था, लेकिन अभी जो हम लोगों ने कॉपी किया है उसको वो खाली जगह पे पेस्ट करना है। इस खाली जगह पे मैं इसको पेस्ट कर रहा हूँ। राइट क्लिक किया मैंने, पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के टाइम पे आपसे ये वाला ऑप्शन आ सकता है रिप्लेस के लिए, तो आप इसको रिप्लेस कर देंगे। फिर कंटिन्यू आएगा तो आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपकी जो फाइल है जो रिप्लेस हो जाएगी। अब इस फोल्डर को मैं कर देता हूँ क्लोज। क्लोज करने के बाद अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपका सॉफ्टवेयर सक्सेसफुल रजिस्टर्ड हो चुका है। यानी अभी हम लोगों ने देख लिया कि कैसे बाय करना है, ठीक है। बाय करने के बाद डाउनलोड हो गया आपका ऑटोमेटिकली। डाउनलोड होने के बाद आपका सॉफ्टवेयर रजिस्टर हो चुका है। यहाँ पे आपका डेस्कटॉप में एक बार आइकन आ जाएगा और टास्क बार में भी यहाँ पे देख सकते हैं आइकन आ जाएगा। अब हम लोग इस सॉफ्टवेयर को ओपन करने जा रहे हैं पहली बार। तो कैसे आपको काम करना है वो अब आपको सीखना होगा इसके अंदर, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले डेस्कटॉप में एक फोल्डर बनाता हूँ डेमो के नाम से और उसके अंदर कुछ इमेज ले लेता हूँ, उसी इमेज के साथ मैं काम करूँगा। तो यहाँ से मैं अपनी कोई डेमो की इमेज उठा रहा हूँ आप लोगों को सिर्फ समझाने के लिए। तो यहाँ से मैंने कुछ दस पंद्रह इमेज को कॉपी कर लिया है और डेस्कटॉप में एक डेमो के नाम से फोल्डर बना रहा हूँ। आप लेकिन अपनी फ़ोटो कहीं पे भी रख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपनी कुछ फ़ोटो पेस्ट कर ली है, नाइनटीन फोटो है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे डेमो का फोल्डर रख दिया है। अभी क्या करना है, सॉफ्टवेयर को अभी हम लोग डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक यहाँ से भी कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। डबल क्लिक मैंने कर दिया। डबल क्लिक करने के बाद हो सकता है ये फर्स्ट टाइम पे स्टार्ट हो रहा है तो एक दो मिनट लेगा आपसे, अगर हो सकता है ना भी ले, फटाक से आपका स्टार्ट हो जाए, जैसे कि मेरा हो चुका है। जैसे ये फर्स्ट टाइम सॉफ्टवेयर स्टार्ट होगा तो बिल्कुल आपके सामने ऐसा ही आएगा। आपको यहाँ से बिल्कुल ध्यान से समझना है कि कैसे काम करना है। इस सॉफ्टवेयर के अंदर सबसे पहले जो लिखा हुआ है क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट, अगर आप नया प्रोजेक्ट क्रिएट करना चाहते हो तो यहाँ से करेंगे। उसको यहाँ पे लिखा है क्रिएट फोटो बुक, अगर आप कोई बुक टाइप का बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद लिखा हुआ है ओपन सेव्ड प्रोजेक्ट, अगर आपने सॉफ्टवेयर में पहले काम किया और अपने प्रोजेक्ट को सेव करके रखा हुआ है तो उस प्रोजेक्ट को ओपन करने के लिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो एम्प्टी है ये दिखाई दे रहा है, ये रिसेंट प्रोजेक्ट है, यानी इस वक्त यहाँ पे कोई भी रिसेंट प्रोजेक्ट नहीं है क्योंकि अभी हम लोगों ने इसको जस्ट इंस्टॉल किया है, ठीक है। तो अभी सबसे पहले जो सबसे पहला बटन है इस पर क्लिक करेंगे हम लोग, क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट, इस पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आपके पास ये वाला डैशबोर्ड आ जाएगा एक। इस डैशबोर्ड में यहाँ पे लिखा हुआ है Collage टेम्पलेट, फिर लिखा हुआ है ऑटो टेम्पलेट, फिर लिखा है ये ब्लैंक प्रोजेक्ट। तो हम लोग पहले पे चलते हैं, पहले Collage टेम्पलेट। Collage टेम्पलेट का मतलब ये हो गया आपको यहाँ पे काफ़ी सारे टेम्पलेट बने बनाए आएंगे, आपको जस्ट अपनी फोटो को उठा उठा के वहाँ पे रखना होगा। दूसरा वाला जो है ऑटो कोलाज जिस पे लिखा हुआ है, ये शेप वगैरह के लिए होता है, जिसमें ऑटोमेटिकली आपकी शेप रेडी हो जाएगी, क्रिएट हो जाएगी।
उसके बाद है थर्ड वाला ब्लैंक प्रोजेक्ट। अगर आपको मैनुअली एक एक फ़ोटो उठा के फ़ोटो में फिर फ्रेम डालेंगे, फ़ोटो में कुछ इफेक्ट डालेंगे, फिर बैकग्राउंड डालेंगे, मतलब कि टोटल मैनुअल काम करने के लिए आपको इस वाइट पेज पे क्लिक करना होगा। तो अभी हम लोग सीरियली चलेंगे, ठीक है गाइस। तो सीरियली चलने के लिए सबसे पहला है Collage टेम्पलेट। तो अभी हम लोग इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपका डैशबोर्ड कुछ ऐसे चेंज हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ काफ़ी सारे टेम्पलेट के जो नाम लिखे हैं, ये फैमिली एंड किड्स हो गया, सेलिब्रेशन हो गया, ठीक है, इस टाइप के आपके Collage यहाँ पे है। अगर ऑल पे क्लिक करेंगे तो आपका इस साइड में ऑल आ जाएगा। तो यहाँ पे कुछ बने बनाए टेम्पलेट्स आपको मिलेंगे। जो टेम्पलेट आप यहाँ पे रखना चाहते हैं आप उस टेम्पलेट को रख लेंगे यहाँ पे, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे टेम्पलेट्स आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। जितनी बार भी आप इसको नीचे करते जाएंगे हर एक टाइप के दिखाई देंगे, टेक्स्ट से रिलेटेड दिखाई देंगे, जो आजकल की डेट में चलते हैं डिजाइन वो सारे डिजाइन भी दिखाई देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सब Collage आजकल चलते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसमें एक ये भी फैसिलिटीज़ है, अगर आप खुद से कुछ टेम्पलेट यहाँ पे रेडी करते हैं हर एक चीज़ को मैनुअल बना के, तो यहाँ पे ऑटो वाले के लिए भी आप सेव कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं अभी किसी भी टेम्पलेट पर क्लिक कर लेता हूँ आप लोगों को सिर्फ समझाने के लिए। जस्ट लाइक मैं ये वाले टेम्पलेट पर क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है, इस वाले टेम्पलेट पर मैंने क्लिक कर लिया और यहाँ पे जो नेक्स्ट बटन था यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक कर दिया। नेक्स्ट जो बटन है इस पर क्लिक कर दिया मैंने। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके पास आएगा ये वाला डैशबोर्ड। इस डैशबोर्ड में ये आपसे पूछ रहा है साइज़ वगैरह। सबसे पहला है पेज जो साइज़ है, क्या साइज़ आप लेना चाहते हैं। अगर आपका साइज़ यहाँ पर है तो आप क्लिक करेंगे, अदरवाइज़ यहाँ पे आप अपना साइज़ यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पे इंचेस अगर आपका नहीं आ रहा है, हो सकता है पिक्सल लिखा हुआ आएगा, तो यहाँ से आप इंचेस या फिर मिलीमीटर या फिर सेंटीमीटर या फिर जो भी आपको करना है वो कर देंगे। मुझे इंचेस समझ आता है तो मैंने यहाँ पे इंचेस कर दिया। उसका मुझे किस साइज़ का बनाना है, मैं सिर्फ आठ बारह का बनाना चाहता हूँ, राइट। ये मैंने बारह कर दिया, ठीक है। जैसे मैंने बारह किया तो लंबा हो गया, यहाँ पे मैं करता हूँ आठ, एट कर देते हैं, एट एट ट्वेल्व हो गया। उसके बाद यहाँ पे आ गया रेजोल्यूशन, क्या रेजोल्यूशन आपको देना है, यहाँ पे बहत्तर है, नाइन्टी सिक्स है और तीन सौ रेजोल्यूशन है। तो डेफिनेटली हम लोग तीन सौ पे काम करेंगे। उसका यहाँ पे है लैंडस्केप बनाना है कि पोर्ट्रेट बनाना है, ये अभी हम लोग का लैंडस्केप में है, ये पोर्ट्रेट है, कैसा आपको बनाना है। तो मैं इसको लैंडस्केप में ही बनाना चाहता हूँ। मैंने इसको ऐसे कर लिया। अब मैं इसको करता हूँ कंप्लीट। तो अभी यहाँ पे आपके सामने कुछ लोडिंग ले रहा है, आप देख सकते हैं, और आपके सामने ये पेज आ गया है। अब आपको अपनी फोटो को उठा के यहाँ पे डालना है। फोटो को डालने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं लेफ्ट साइड में यहाँ पे आपका फोटो का एक बटन है। अगर आप लोग इसको बंद कर देते हैं तो कुछ ऐसा दिखाई देगा आपको। यहाँ पे है Collage टेम्पलेट। टेम्पलेट के ऊपर ही अगर आपको टेम्पलेट चेंज करना है तो यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हो, या फिर इसको बंद कर दो। यहाँ पे आपको फोटो का ऑप्शन है, फिर बैकग्राउंड का ऑप्शन है, फिर फ्रेम एंड इफेक्ट का ऑप्शन है, फिर टेक्स्ट का ऑप्शन है। तो यहाँ पे फोटो पे क्लिक करते हैं। फोटो पे क्लिक करने के बाद ये आपका कंप्यूटर आज खुल जाएगा। यहाँ पे आपको पूछेगा कि कहाँ पे आपने अपनी फोटो को रखा है, यहाँ पे आप लोकेट कराओ। डेस्कटॉप में यहाँ पे देख सकते हैं डेमो है, डेमो पे क्लिक किया तो मेरी इमेज यहाँ पे आ गई है। तो मेरी सारी इमेज यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ से मैं अब क्या करूँगा, एक एक इमेज को उठा के अपने फ्रेम में जाके एडजस्ट कर दूंगा, ठीक है गाइस। तो यहाँ से मैंने एक इस वाली इमेज को उठाया, यहाँ पे रख दिया। रखने के बाद आप देख सकते हैं कि मेरी इमेज यहाँ पे कट रही है इस वक्त, यहाँ पे देख सकते हैं कि कट रही है। तो जो येलो वाला बटन है, इस येलो वाला बटन पे मैं दबा के रखूँ माउस और अपनी फोटो को ड्रैग कर लेते हैं ऐसे करके। ये हमने कर लिया और मैं जल्दी से सारे फ्रेम में इस फोटो को फिल कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने फिल कर दिया और इसको थोड़ा सा सेंटर कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे फिल कर देते हैं। मैं सिर्फ फोटो को उठा के रख रहा हूँ, रखने के बाद जो आपका रिजल्ट है बहुत अमेजिंग रिजल्ट आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने ये वाली इमेज रख दी, इस वाली इमेज को यहाँ पे डाल देते हैं। यहाँ पे मैंने इसको डाल दिया, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। उसके बाद ये वाली इमेज को यहाँ पे डाल देते हैं, ये आ गया, एडजस्ट हो गया। इसको हम लोग ऐसे सेंटर कर देते हैं। उसके बाद हम लोग की जो नेक्स्ट इमेज है ये वाली है, इसको हम लोग यहाँ पर डाल देते हैं। तो आपके सामने यहाँ पे कोलाज अब इस वक्त हम लोग का रेडी हो चुका है। अब हम लोग को क्या करना है, अगर हम लोग को सब कुछ सही लग रहा है तो हम लोग डायरेक्टली इसको सेव करके प्रिंट आउट निकाल लेंगे। सेव करना पहले आप सीख लो। सेव करने के लिए आपको क्या करना होगा, जाना होगा आपको यहाँ पे फाइल पे, और यहाँ पे जो लिखा हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं सेव एज इमेज, इस पे क्लिक करना है। अगर यहाँ पे भी सेव लिखा हुआ है लेकिन ये प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट सेव करने के लिए जो प्रोजेक्ट है वो सिर्फ इसी सॉफ्टवेयर में खुलेगा। लेकिन अगर आपको जेपीजी सेव करना है तो यहाँ पे क्लिक करना होगा आपको। पीडीएफ सेव करना है तो पीडीएफ यहाँ पे कर सकते हो आप। तो ये हो गया सेव, आपने समझ लिया। लेकिन मुझे इसमें कुछ चेंजेस करने हैं, मान लेते हैं चेंजेस करने हैं। तो अभी क्या करना है, इसके मैं फोटो पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ऊपर के जो बटन है ये हाईलाइट हो जाते हैं। आपको एक चीज़ समझना होगा, ये बटन क्या काम करता है, ये बटन क्या काम करता है, ये सारी चीज़ आपको देखनी होगी। जैसे कि मैंने इस फोटो पे क्लिक कर दिया, यहाँ पे ये फॉरवर्ड वगैरह के लिए, जैसे कि अगर कोई इमेज आपके इमेज के ऊपर चढ़ना है, जैसे फोटोशॉप में लेयर होता है ना, एक दूसरे के ऊपर नीचे हम लोग करते हैं, तो यहाँ से चार जो बटन है स्टार्टिंग के चार बटन वही है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं फॉरवर्ड वगैरह के लिए, बैक वगैरह के लिए है, यहाँ पे send to forward, send to back, ठीक है, और फ्रंट करने के लिए है, ये हो गया। उसका ये भी है आपको सेंटर करने के लिए हो गया, पेज का सेंटर हो गया। यहाँ पे आप फोटो को 90 डिग्री मूव कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैंने फोटो पे क्लिक किया और यहाँ पे मैं 90 क्लिक किया, तो आप देख सकते हैं आपकी जो इमेज है वो पूरी मूव हो जा रही है, ठीक है। यहाँ पे सेट कर दिया। और यहाँ पे फ्लिप है, अगर फ्लिप करना चाहेंगे तो आप फोटो को फ्लिप कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इस इमेज पर दबा रहा हूँ तो फ्लिप कर सकते हैं। ये हो गया ऊपर नीचे वाला फ्लिप, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये ऊपर नीचे वाला फ्लिप मैंने कर दिया। उसको यहाँ पे क्रॉस बटन दिया हुआ है, क्रॉस बटन के अंदर अगर आप इसको दबाते हैं तो क्या होगा, क्रॉस दबाए तो आपकी जो इमेज है वो गायब होगी। तो मैं यहाँ से कंट्रोल जेड दबा रहा हूँ, कंट्रोल जेड से वापस आ जाती है। मैंने फिर से क्लिक कर दिया। उसके बाद है आपके पास क्रॉप बटन, ठीक है। अगर आपका एरिया ज़्यादा छोटा हुआ है तो आप क्रॉप बटन दबाएंगे, जैसे आप क्रॉप दबाएंगे तो आपका एक ये वाला छोटा सा पैनल खुल जाएगा। इस पैनल में आपसे पूछ रहा है कितना क्रॉप करना है, मैंने इतना क्रॉप कर लिया, ऐसे एडजस्ट कर दिया और ओके कर दिया। तो मेरी इमेज यहाँ पे देख सकते हैं, मेरी इमेज का साइज जो है बढ़ गया है। क्रॉप भी कर सकते हैं। यहाँ पे ये वाला टूल देख सकते हैं, लेयर शेप। अगर आपको उसका शेप चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे काफ़ी सारे शेप्स है। अभी जो हम लोग का शेप है वो ये सिलेक्ट है, आप कोई भी शेप चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ये वाला चेंज किया, सर्कल कर लिया और ओके कर दिया। यहाँ पे देख सकते हैं कि सर्कल आ गया, लेकिन मुझे वही रखना होगा, वो ज़्यादा अच्छा लग रहा था। ये हो गया शेप। उसको बाद ये क्रॉप कटिंग टूल है। कटिंग टूल का मतलब ये हो गया, अगर आपको फोटो कटिंग करना है, मैंने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आपके पास ये वाला पैनल आ जाएगा। इस पैनल में आपको फोटो को कटिंग करना चाहते हो तो कटिंग कर सकते हैं। ये कटिंग टूल है, जैसे कि मैंने यहाँ पे ऐसे करके सेलेक्ट कर लिया तो ये आपका कटिंग हो जाएगा ऐसे करके। ये मैंने कटिंग कर दिया, डबल क्लिक कर दिया। उसके बाद ये आपकी हल्की सी लोडिंग लेगा। यहाँ पे जो मैजिक टूल है इसको आप क्लिक करेंगे, शार्पनेस वगैरह, फेदर्स वगैरह। अब उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी क्या हुआ, मैंने इस वाले बटन से ऐसे क्रॉप किया, उसके बाद यहाँ पे जो है शार्पनेस वगैरह, ये फेदर वगैरह, फेदर हम लोग ज़्यादा ले सकते हैं, ज़्यादा कर दिया। और फेदर लेना आप और फेदर ले लो, ऐसे फेदर ले लिया। ये शार्पनेस है, इसको आप ऐसे कर सकते हो, वैसे तो इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता इसके अंदर। ये कर दिया, आप इसको डायरेक्ट ओके कर सकते हो। ओके करने के बाद जो आपकी इमेज है आप यहाँ पे देख सकते हो कि क्या रिजल्ट आ गया इसका, ठीक है। ये सब मैनुअली में काम आता है। अभी मैं फिलहाल कंट्रोल जेड कर रहा हूँ इसको, ये कर दिया। उसके बाद है कुछ सेटिंग का, सेटिंग पे चलते हैं। मेरा फोटो पे क्लिक है, ठीक है, तभी ये ऑप्शन हम लोग के शो कर रहे हैं। अगर मैं बाहर क्लिक करूँगा तो ऑप्शन आपको यहाँ पे शो ही नहीं करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं, मैं फिर से फोटो पे क्लिक कर रहा हूँ तो ऑप्शन आ गया यहाँ पे। अब सेटिंग पे चलते हैं। सेटिंग पे क्लिक किया मैंने तो आपके सामने ये छोटा सा एक पैनल खुलेगा। इस पैनल में फ्रेम की पूरी सेटिंग है। इसमें चार बटन दिए गए हैं, ठीक है। पहला है मैन, डेकोरेशन, उसके बाद इफेक्ट है, उसके बाद लेयर शेप है। अभी हम लोग मैन पे हैं, यहाँ पे ब्राइटनेस वगैरह है। अगर मैं ब्राइटनेस बढ़ाता हूँ तो आपकी जो इमेज की ब्राइटनेस बढ़ रही है, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने इसको बिल्कुल हंड्रेड कर दिया तो आपकी फोटो लाइट हो गई है। इसको कम कर लेते हैं यहाँ पे। उसका कंट्रास्ट है, ये तो ज़्यादा हो गया ब्राइटनेस, पर ब्राइटनेस को मैं जीरो कर देता हूँ, एक काम करता हूँ। ये कंट्रास्ट है, कंट्रास्ट को ऑटो भी कर सकते हो आप, ऑटो कर दिया आपने, ठीक है। उसको यहाँ पे है सेचुरेशन, सेचुरेशन को भी आप अपना बढ़ा घटा सकते हो। सेचुरेशन क्या होता है कि आपको कलर बहुत ज़्यादा दे देगा, ठीक है। थोड़ा सा उसको बढ़ा देते हैं हम लोग, सेचुरेशन को मैंने बढ़ा दिया। बढ़ाने के बाद आपका जो कलर है बहुत अच्छा आ जाएगा। उसका ये पोजीशन है, यहाँ पे देख सकते हैं नीचे, यहाँ पे पोजीशन है, सॉरी ये छूट गया, ये ऑपोसिटी है। ऑपोसिटी का मतलब आप जानते ही हैं, अगर मैं इसको जीरो कर दूंगा तो आपको कुछ दिखाई नहीं देगा। थोड़ा सा बढ़ा देते हैं तो कुछ ऐसा दिखाई देगा, वाटर मार्क की तरह। मैं इसको बढ़ा दिया। यहाँ पे आपका सेंटर पॉइंट है इसका, जिसकी पोजीशन फोटो जो है अभी हम लोग का लास्ट में है, यानी कि लेफ्ट साइड में टच हो रहा है। अगर यहाँ से मैंने चेंजेस किया तो आपकी फ़ोटो बीच में आ जाएगी पेज के, तो आपको ये चेंजेस नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे ऑटो क्रॉप वगैरह ये सब भी नहीं करना। उस पर चलता है डेकोरेशन पे। डेकोरेशन जो है आपका ऑफ रहेगा क्योंकि यहाँ पे डेकोरेशन ऑलरेडी किया गया है। इफेक्ट पे चलते हैं। इफेक्ट में यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बॉर्डरिंग पे दिखा रहा है। ये जो हम लोग का बॉर्डर है इस फोटो पे ब्लैक कलर का है। बॉर्डर कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जिसके ब्लैक को मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से कोई सा भी कर सकते हैं, जिसके मैंने ब्लू कर दिया, ठीक है। और ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका चेंज हो गया है, लेकिन मुझे यहाँ पे ब्लैक ही करना है क्योंकि ब्लैक ही अच्छा लग रहा था। ब्लैक किया, ओके कर दिया तो ब्लैक हो गया। उसके बाद ये शेडो है, शेडो डालने के लिए, लेकिन शेडो डालना है तो आपको आपकी इमेज छोटी करनी पड़ेगी। जैसे आपने शेडो पे क्लिक किया तो ऑटोमेटिकली छोटी हो गई है। शेडो का साइज़ यहाँ पे चेंज कर सकते हो आप, मतलब कलर चेंज कर सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पे अगर चेंज करोगे तो आपको समझ आ जाएगा। तो फिलहाल मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ, ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे एक लॉक है, अगर इस लेयर को आप बार बार हिला रहे हो, ये गलती से हिल जा रहा है, तो यहाँ पे अगर इसको लॉक कर देते हो ये आपकी इमेज आपको हिलेगी नहीं, ठीक है। ये हो गया। तो ये आपका ऑलमोस्ट डिजाइन बन गया है, ठीक है। अब इसमें थोड़ा सा एक चीज़ मैं बताना और भूल गया, इफेक्ट वगैरह। मैं फिर से सेटिंग पे क्लिक कर रहा हूँ, सॉरी ये इमेज लॉक थी, सेटिंग पे क्लिक किया। यहाँ पे इफेक्ट पे चलते हैं, सो लेयर शेप चलते हैं। यहाँ पे लेयर इफेक्ट हो गया है तो यहाँ पे लेयर शेप पे चलते हैं। यहाँ पे आप शेप भी चेंज कर सकते हो, जो कि मैंने आपको पहले बता चुका हूँ। ये हो गया, यहाँ से हटा देते हैं। अभी क्या है, इस वाली जो फोटो है, फोटो के ऊपर डबल क्लिक करो आप, एक बारी डबल क्लिक करोगे तो आपके पास फिर से वो वाला सेटिंग खुल जाएगा। ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे अगर आप आते हो इस वाली जगह पर, यहाँ पे इफेक्ट भी है, फ्रेम एंड इफेक्ट, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो फ्रेम है, मास्क है और फिल्टर्स है। फिल्टर में आ जाओ, आपको यहाँ पे काफ़ी सारे फिल्टर दिखाई देंगे। ये फिल्टर का इफेक्ट अगर आपको डालना है, मुझे ब्लैक एंड वाइट करना है तो मैंने इफेक्ट उठा के डाल दिया यहाँ पे, तो आपकी इमेज जो है ब्लैक एंड वाइट हो गई है। कोई दूसरा डालना है आपको, ये डाल दो, ठीक है। इसमें आपको ऑप्शंस है, तो यहाँ से मैं कोई दूसरा डालता हूँ जिसके मैंने डबल क्लिक किया। अच्छा, ब्लैक एंड वाइट मैंने कर दिया, इसी वजह से ऐसा आया, यहाँ पे देख सकते हो। तो मैं फिलहाल इसको कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, फिर कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, कलर आ गया। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे इफेक्ट्स दिए हैं, वो डाल सकते हो। मास्क लगाना है तो यहाँ पे मास्किंग का ऑप्शन है, यहाँ से कोई सा मास्क आप उठा के लगा सकते हो। ये मैंने लगा दिया तो आपको मास्क लग चुका है, यहाँ पे देख सकते हो आप। तो मैं मास्क नहीं करूँगा, कंट्रोल जेड करूँगा, तो ये हो गया। अगर फ्रेम चेंज करना है तो आप यहाँ पे फ्रेम चेंज कर सकते हो। वैसे बेसिकली ये मैनुअली के लिए काम आएगा, फ्रेम वगैरह चेंज करना, ठीक है। इसका बैकग्राउंड है, लेकिन यहाँ पे हम लोग का बैकग्राउंड दिख ही नहीं रहा है, तो बैकग्राउंड का इस वक्त कोई मतलब नहीं है अपने को, ठीक है। तो ये ऐसे हो गया है। मैं इसको अब जेपीजी सेव करना चाहता हूँ, तो यहाँ से अभी हम लोग ध्यान से देखेंगे जेपीजी कैसे सेव करना है, आपको मैंने बता दिया। मान लेते हैं कि आपने कलर करेक्शन वगैरह सब चीज़ कर दिया, डन है। आपको यहाँ पे जाना है, यहाँ पे भी आपको ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं ये प्रोजेक्ट के लिए था और यहाँ पे जेपीजी के लिए भी है। तो यहाँ पे अभी क्या करेंगे, यहाँ पे इसको कर देते हैं हम लोग सेव एज जेपीजी, इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे आपका ये लोडिंग चल रहा है। इस लोडिंग को टाइम ले सकता है स्टार्टिंग में, क्योंकि फर्स्ट टाइम आप सॉफ्टवेयर जब यूज़ करेंगे तो इस लोडिंग के लिए आपको टाइम लगे, जितना बड़ा साइज़ आपका होगा उतना ज़्यादा टाइम लगेगा। तो ये अभी प्रिपेयर हो रहा है, जितना देर इसको लगता है मैं इसको वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर देता हूँ। तो गाइस जैसे कि उसने लोडिंग लिया, लोडिंग के बाद यहाँ पे मेरे पास ये वाला ऑप्शन आ गया। मेरे लोडिंग को ख़त्म होने में मुश्किल से मुश्किल तीस सेकंड लगा है और मुझे मुझे वीडियो को क्रॉप नहीं करना पड़ा। आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, रिसोर्स इमेज और जेपीजी इमेज दिखा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज की क्वालिटी वगैरह सब कुछ सही है, यहाँ पे सब कुछ ओके है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऑपेसिटी वगैरह क्वालिटी वगैरह है। अगर यहाँ पे भी आपको ऑप्शन है स्मूथ करना चाहें तो स्मूथ कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आपको करना चाहें वो कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी आपको चेंज करना है ये आपकी इमेज स्मूथ हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव कर देना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे आप सेव दबाते हैं, सेव दबाने के बाद ये आपसे पूछेगा लोकेशन, किस लोकेशन में करना है। तो मैं डेस्कटॉप पर ही करूँगा। डेस्कटॉप पर क्या नाम देना है, जो नाम लिखा हुआ है न्यू कोलाज वही देना है। यहाँ पे मैंने सेव पे क्लिक कर दिया तो आप देख सकते हैं कि आपके सामने ये सेव पे जा रहा है इस वक्त। तो जैसे ये सेव होता है फिर मैं आपको शो करता हूँ। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी जो फाइल है वो डन हो चुकी है, यहाँ पे सेव हो चुकी है। यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है the file has been saved successfully, do you want to open it. अगर आप उसको ओपन करना चाहते हैं डायरेक्टली तो यहाँ पे ओपन पे क्लिक करेंगे, या फोल्डर ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पे करेंगे, ठीक है। तो ओपन फाइल पे नहीं करते हम लोग, ओपन फोल्डर कर देते हैं। ओपन फोल्डर करने के बाद आपका जो डेस्कटॉप है वो खुल जाएगा। मैं फिलहाल बंद कर रहा हूँ, इसको मिनिमाइज कर रहा हूँ। तो डेस्कटॉप पे आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी फाइल यहाँ पे आ गई है। ये फाइल है आपकी, इसको मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ। डबल क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपकी इमेज है यहाँ पे आ चुकी है कोलाज। अब आप इसको प्रिंट आउट निकाल सकते हैं जो भी आपको निकालना है, ठीक है। एक तो मैंने सिंपल तरीका ये बता दिया, अब थोड़ा सा दूसरा तरीका बताता हूँ, ठीक है। मैं इस पूरे सॉफ्टवेयर को बंद कर रहा हूँ, मैंने बंद कर दिया और नो कर दिया, ठीक है। मैं दोबारा से सॉफ्टवेयर पर क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद आपका फिर से ये वाला आएगा, ठीक है। और मैं यहाँ पे कर रहा हूँ create image, create new project पे क्लिक करता हूँ। क्लिक किया, मेरे से पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मान लेते हैं कि अब के बार हम लोग ब्लैंक ले लेते हैं। ब्लैंक पे क्लिक किया, साइज़ पूछ रहा है तो मैं आठ बारह ही लेता हूँ, जो मैंने अभी लास्ट में साइज़ दिया था वही साइज़ यहाँ पे आ जाएगा। वैसे आप अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ पे कंटिन्यू और सॉरी कंप्लीट लिखा है, कंप्लीट पे क्लिक करेंगे। कंप्लीट पे क्लिक करने के बाद आपका पेज आ गया। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी फ़ोटो को सिलेक्ट करना है, मतलब जो जहाँ से लोकेशन है वो लोकेशन देके आपको सिलेक्ट करना है। मेरे पास यहाँ पे लोकेशन आया हुआ है, तो यहाँ से मैं अपनी इमेज को उठा रहा हूँ, जिसकी मैंने एक इमेज उठा के यहाँ पे रख दी। ये थोड़ा सा मैनुअली का है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। ये मैंने एक इमेज रख दी।
उसके बाद इस इमेज पे क्या करना है, मेरे को डालना है क्या फ्रेम या फिर इफेक्ट वगैरह या फिर मास्क वगैरह। मैंने यहाँ पे क्लिक किया फ्रेम पे, मास्क पे चलते हैं हम लोग, यहाँ से मास्क पे चलते हैं, ठीक है। यहाँ से कोई सा मास्क ले सकते हैं, ये वाला मास्क मैंने डाल दिया, डाल दिया। इसको मैंने ऐसे करके बढ़ा दिया, बढ़ा दिया। यहाँ पे बीच में रख लो या तो ऐसे करके रख लो, ठीक है। ये मैं वो तरीका बता रहा हूँ जो कि नॉर्मली लोग बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने ये वाली फ़ोटो रख दी है, ठीक है। पहले फ़ोटो रख लेते हैं, काम करते हैं, फ़ोटो रख लेते हैं। यहाँ पे चार पांच फ़ोटो रख लेते हैं। ये मैंने रख दी फ़ोटो, साइड साइड में रख रहा हूँ मैं फिलहाल। अगर किसी फ़ोटो के ऊपर पेस्ट करूँगा तो वो उसके ऊपर रिप्लेस हो जाएगी। चार फ़ोटो रखी है। मैं जा रहा हूँ इफेक्ट पे, मास्क पे जा रहा हूँ। मैं सब पे मास्क ही लगाऊंगा क्योंकि कई बार लोग चाहते हैं कि मास्क की फ़ोटो आए। ये मास्क आ गया, ठीक है। या फिर ये रख लेते हैं, और भी है काफ़ी सारे मास्क हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं। कोई सा मास्क आप यहाँ पे रख सकते हैं। तो वैसे ये रख लेते हैं, यहाँ पे रख दिया मैंने इधर, और ये मास्क मैंने यहाँ पे भी लगा दिया, यहाँ पे भी लगा दिया और इस पे भी लगा दिया, ठीक है। ये यहाँ पे सेट हो गया मेरा। इसको उठा के यहाँ पे रख दिया। इस वाली इमेज को ले लेते हैं, उठा के यहाँ पे रख देते हैं, ठीक है। इस वाली इमेज को उठा के यहीं पे रख देते हैं। इसको उठा के हम लोग यहाँ सेट करते हैं। ये सेट हो गया। मैं चाह रहा हूँ फिर से फ़ोटो की तरफ में, फ़ोटो से अब यहाँ पे नेक्स्ट फ़ोटो लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट फ़ोटो मैंने यहाँ पे उठा के रखी, ठीक है। और ले लेते हैं, ये फ़ोटो उठा के यहाँ पे रख दी, ये ले लिया। और फ़ोटो लेता हूँ मैं, आ, ये वाली फ़ोटो ले लेते हैं, इसको भी उठा के मैंने यहाँ पे रख दिया। चलता हूँ मैं फिर से मास्क वाले पे, यहाँ पे गए और मैं सब पे मास्क ही दे रहा हूँ, ठीक है। ये मैंने दे दिया, दे दिया। अब इस वाले को उठा के मैंने यहाँ पे रख दिया, ठीक है। मुझे थोड़ा सा क्रॉप करना होगा, इसको ऐसे करके कर सकते हैं हम लोग। कर लिया, इसको मैंने यहाँ पे रख दिया और इस वाली को ऐसे करते हैं, लेकिन ये इसके ऊपर चढ़ रहा है। आप अगर ध्यान से देखोगे यहाँ पे ऊपर वाली इमेज इस वाली इमेज के ऊपर चढ़ रही है, तो मुझे इसको बैक करना है। तो इस इमेज पे क्लिक करके रखा मैंने और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो ऑप्शन है ये सेंड टू बैकवर्ड, इस पर क्लिक कर देंगे तो आपकी इमेज बैक चली गई। अब ये यहाँ पे देख सकते हो बैक चली गई, यहाँ पे सेट हो गया। अब यहाँ पे दो फोटो या एक फ़ोटो लगाने का ऑप्शन और है, आ, इसको ऊपर करते हैं। मैं फ़ोटो पे जा रहा हूँ, सॉरी फ़ोटो ये नहीं है, ये वाली फ़ोटो है। यहाँ से मैं कोई फ़ोटो उठा लेता हूँ, जैसे कि ये वाली फ़ोटो उठाई, इसको मैंने यहाँ पे रख दिया, इसको इसके यहाँ पे रख देते हैं। एक फ़ोटो और लेते हैं जैसे कि ये वाली, इसको यहाँ पे रख देते हैं। दो फ़ोटो मैंने ली है। मैं वापस से जा रहा हूँ मास्क पे, ये रहा मेरा मास्क, मास्क मैंने दे दिया, मैंने सब में सेम मास्क लगाया है, ठीक है। ये सेट कर दिया और इसको मैं यहाँ पे करूँगा ऐसे करके छोटा, ऐसे कर दिया, ये यहाँ पे लगा दिया, सेट हो गया। इस वाली इमेज को ऐसे करके मैं सेट कर लेता हूँ इधर, ये मैंने सेट कर लिया, ठीक है। इसको थोड़ा छोटा करना है तो छोटा कर सकते हो आप। ये मेरा सेट हो गया। तो ये मेरा पूरा का पूरा Collage सेट हो गया। आपने ऐसे Collage बहुत देखे होंगे, मैंने आपको यहाँ पर बना के दिखा दिया। अब रहेगी बैकग्राउंड की बात, तो बैकग्राउंड का यहाँ पे टैब है, यहाँ पे देख सकते हैं बैकग्राउंड का, इस पर क्लिक करो तो यहाँ पे वाइट बैकग्राउंड है यहाँ पे ऑलरेडी, तो यहाँ पे वाइट दिया हुआ है सॉलिड पे। यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो सिंगल कलर बैकग्राउंड ब्लैक किया, ओके कर दिया तो ब्लैक हो गया। ये सिंगल कलर का था, ग्रीन कर दिया मैंने, यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर सिंगल कलर देना चाहते हो तो आप यहाँ पे दे सकते हो, लेकिन सिंगल कलर अगर नहीं देना चाहते हो तो यहाँ पे ग्रेडियंट है, इस पर क्लिक कर दो। इस पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पे आपका डबल कलर आ जाते हैं, कुछ ऐसे टाइप के, ये देखो आप, ठीक है। काफ़ी सारे आपको ऑप्शन मिलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हो। ये बहुत अमेजिंग दिखाई दे रहा है। वैसे जो कलर इसमें आया है वो मुझे बहुत पसंद आ रहा है, लेकिन फिर भी चेंज तो करना ही पड़ेगा क्योंकि मुझे आपको दिखाना है। तो यहाँ पे देखो एक एडिटर ऑप्शन है, एडिटर पे अगर जाते हो तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जिसकी मैं ग्रीन की जगह पे चलो मैंने दे दिया पिंक दे दिया, पिंक आ गया। और ब्लू की जगह पे मैं येलो कर देता हूँ एक बारी, ये मैंने येलो कर दिया। अब इसको ओके कर देते हैं, यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ग्रेडियंट्स वाला। उसका टेक्सचर भी है, टेक्सचर पे क्लिक करते हैं। टेक्सचर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सारे आपको टेक्सचर दिखाई देंगे। यहाँ पे कुछ भी लगा सकते हो, जैसे कि ये है बेरी लगा दी मैंने, ठीक है। उसके बाद अगर कुछ और लगाना चाहते हो ये लगा दिया, ये आपका इमेज वाला आ गया, ठीक है। ये इसके पास इमेज है यहाँ पे इतनी सारी, कोई भी टेक्सचर आप यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है। ये लगा देते हैं, ये लग गया। टेक्सचर को हटा देते हैं एक बारी, यहाँ पे देखते हैं इमेज पे, इमेज पे क्लिक किया, यहाँ पे आपसे पूछेगा अब कि कौन सी इमेज आपको लगानी है। यहाँ से आपको अपनी कोई सी इमेज, अगर इमेज का बैकग्राउंड बना के लगाना है तो आप जिसके इसको लगा देते हैं हम लोग। ओपन कर दिया, यहाँ पे लग चुका है पीछे पूरा। लगने के बाद यहाँ पे आपका ये ब्लर का ऑप्शन है नीचे की तरफ में, जो बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड हाईलाइट पे दबाएंगे तो ये हाईलाइट जीरो था, ये हाईलाइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से इसको कर देता माइनस, ये हंड्रेड हो गया, लाइट हो गया इमेज। यहाँ पे देखो हाईलाइट हो जाता है, इसको हम लोग जीरो रखेंगे। यहाँ पे ब्लर, बैकग्राउंड हमेशा ब्लर ही लगाना ताकि अच्छा दिखे वो। ब्लर कर दिया, ये अभी हम लोग का डन है। अब हम लोग इसको सेव करके प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। कोई ब्लैक एंड वाइट करना है तो आपको क्या करना होगा, फ्रेम एंड इफेक्ट पे जाना होगा। इफेक्ट पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको ब्लैक एंड वाइट का ऑप्शन है। मुझे बीच वाली फोटो ब्लैक एंड वाइट करनी है तो मैंने इस पर छोड़ दिया, तो आपके बीच वाली फोटो ब्लैक एंड वाइट हो गई है, ठीक है। काफ़ी सारे इफेक्ट्स है यहाँ पे, सारे कलर इफेक्ट है, यहाँ पे चेक कर सकते हैं आप। शेप टोन देना चाहते हो तो आप शेप टोन दे दो, किसी को ऊपर वाले को दे देते हैं। ये मैंने शेप टोन दिया, शेप टोन में भी देखो काफ़ी सारे इफेक्ट्स हैं यहाँ पे, देख सकते हो। जिसके साथ, जिस इफेक्ट के साथ आपका ये वाला डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा तो उस इफेक्ट के अंदर काफ़ी सारे इफेक्ट्स हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सारे इफेक्ट्स आ रहे हैं। मुझे पहले ही देना है, पहले देके ओके कर दिया तो यहाँ पे आपका चेंज हो गया। तो इस ढंग से आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर फ्रेमिंग अगर देना चाहते थे किसी में तो आप फ्रेमिंग भी दे सकते थे। मान लेते चलो मैं बीच वाले में फ्रेमिंग दे रहा हूँ एक, ठीक है। बीच में काफ़ी सारा है फ्रेम है, अगर आप फ्रेम इसमें से पसंद नहीं आ रहा तो यहाँ पे क्रिएट न्यू फ्रेम है, तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से फ्रेम क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपका सारी चीज़ें ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे कैंसिल करता हूँ मैं, यहाँ से कोई फ़िलहाल फ्रेम ले लेता हूँ। एक ये वाला फ्रेम है, इसको उठा के मैंने ले लिया और बीच वाली फोटो में डाल दिया। डालने के बाद मुझे दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन मुझे इसको अपर करना होगा, ठीक है। अप करने के लिए मैंने इसको अप किया, अप किया, अप किया, आप देख सकते हो मैं इसको क्लिक करते जा रहा हूँ तो ये मेरी फोटो अप होती जा रही है, अप हो गई है। उसके बाद मैं इसको क्या करूँगा, छोटा कर लेता हूँ अपने हिसाब से, ऐसे छोटा कर दिया, यहाँ पर रख दिया, ठीक है। और जो क्रॉपिंग टूल था, क्रॉपिंग टूल पे हम लोग क्लिक करते हैं एक बार इस पर।
क्रॉपिंग टूल पे यहाँ पे है, आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर छोटा बड़ा कुछ ऐसे करना है तो आप अपने हिसाब से इसमें कर सकते हैं। मैंने इसको ऐसे फैला दिया पूरा और ओके कर दिया, तो यहाँ पे आ गया। जैसा आप चाहें वैसे कर सकते हैं, घुमाना चाहते हो तो आप ऐसे करके घुमा सकते हैं। सारी चीज़ आ गई, आप इसे अपने हिसाब से इसको कर सकते हैं। तो ये भी हो गया, मैं इसको बंद कर देता हूँ फिलहाल। मैंने बंद कर दिया, नो कर दिया। अब फिर से मैं क्लिक कर रहा हूँ क्योंकि तीसरा वाला मुझे समझाना है अभी। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो रहा है गाइस, लेकिन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर से अभी हम लोग क्लिक कर देंगे क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे, और ये वाला आप समझ लेना, ये तो ऑलमोस्ट मैंने बता ही दिया। अब इस पर चलते ऑटो कोलाज पे। ऑटो कोलाज पे क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे कुछ चेंजेस आएंगे। यहाँ पे आपको कुछ ऐसा बनाना है अगर, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो कुछ ऐसा बनाना है। यहाँ पे शेप वाला है, कोई शेप में बनाना है, यहाँ पे टेक्सचर में बनाने के लिए। तो यहाँ पे गाइड्स है, ठीक है, ये आपको पता है कि सीधा सीधा बनेगा, मतलब कि जैसे लाइन बाई लाइन फोटो लगी है वैसा बनेगा, ये आप देख लोगे, ठीक है, बहुत ईजी है। इसको जस्ट मैं वैसे चलो दिखाई देता हूँ। क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको टेम्पलेट दिख जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो टेम्पलेट आपके कुछ ऐसे हैं, ऐसे टेम्पलेट आपको दिख जाएंगे। पसंद आ रहा है तो क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, फोटो को उठा के डाल देंगे, हो जाएगा। नहीं तो यहाँ पे बैक करते हैं, बैक कर लेते हैं, शेप में चलते हैं। शेप पे क्लिक किया तो यहाँ पे आपका शेप आ गई है काफ़ी सारी, यहाँ पे देख सकते हैं। आप बाद में भी वैसे शेप को चेंज कर सकते हो। यहाँ पे किसी भी टाइप के शेप को ले लेते हैं, जैसे कि ये हर शेप लेते हैं और नेक्स्ट किया हम लोगों ने। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ आपका साइज़ वगैरह आता है, कलर वगैरह आता है, सेव टेम्पलेट वगैरह आता है। यहाँ पे कुछ कलर्स वगैरह डालने के लिए टूल्स वगैरह दिए हुए हैं। कुछ आपको हटाना है जहाँ पे फोटो नहीं डालनी, मैं कह रहा हूँ मुझे यहाँ से यहाँ तक मैं फोटो नहीं डालनी, ये लो मैंने इसको काट दिया, ठीक है। जो जो ब्लैक एरिया है, जो वाइट एरिया, वाइट एरिया में फोटो नहीं आएगी, अब इसी में फोटो आएगी, ये वो चीज़ है। या फिर आप वापस से कर दो क्लियर, ये मैंने गलती से पूरे पे क्लिक कर दिया तो पूरा हो गया। मैं यहाँ से बैक जा रहा हूँ, फिर से डिलीट पे क्लिक किया, ठीक है। यहाँ पे टोन है ब्लैक एंड वाइट का, ये सब टोन आप देख सकते हो। फिर नेक्स्ट करोगे तो आपके पास पेज साइज आएगा, पेज साइज मेरा ओके है, आठ बारह ही ले रहा हूँ मैं। नेक्स्ट कर दिया। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है double click add to photo, यहाँ पर डबल क्लिक करके अपनी फोटो को ऐड करोगे। मैं यहाँ पे सारी फोटो को सेलेक्ट के लिए कंट्रोल ए से और ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद सारी फोटो आपके यहाँ पे आ गई है। अब आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक लोडिंग चल रही है। लोडिंग के बाद आप देख सकते हैं कि पीछे की तरफ में, यहाँ पे अगर मैं जूम कर लूँ, पीछे की तरफ में ऑटोमेटिकली आपका बनता जा रहा है शेप, ठीक है। अगर मैं इस वाले को लोडिंग को साइड कर देता हूँ और यहाँ पे आप देखो एक एक करके आपकी पिक्चर्स आ रही हैं और आपकी पिक्चर बिल्कुल सही जगह पे सेट हो जा रही है। आपके सामने ही ये बना के अभी शो कर रहा है, अभी ये रीडिंग कर रहा है। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे रीडिंग चल रहा है इसका, ठीक है। मैं जूम हटा रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। आपको क्या करना है, आपकी जो पिक्चर्स है, आ, कम पिक्चर होगी तो वो कॉपी पेस्ट करेगा उस पिक्चर को ऑटोमेटिकली। अगर ज़्यादा पिक्चर होगी तो सारी पिक्चर को ऐसे करके डालेगा। तो ये आपकी जो शेप है ये यहाँ पे आपकी रेडी होनी है, ये शेप रेडी हो गई है। अब यहाँ पे आपको जो भी कलर चेंज करना है बॉर्डरिंग का, ठीक है, ये आपकी बॉर्डरिंग का था शेप। यहाँ पे आपको एंगल वगैरह चेंज करना है, शेप वगैरह, साइज़ वगैरह, तो यहाँ पर है। यहाँ पर सेलेक्ट बैकग्राउंड है, जो भी बैकग्राउंड करना है आपको वाइट पे रखते हैं। कंप्लीट पे मैंने क्लिक कर दिया है। अब आपकी जो वो इमेज है ना वो आपको पेज पे शो करेगा, कुछ अगर चेंजेस आपको अगर करने हैं तो। तो ये तो था शेप वाला। यहाँ पे लोडिंग चल रही है, लोडिंग के लिए थोड़ा सा वेट कर लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके सामने आपका जो रिजल्ट है वो आ चुका है। अब आप यहाँ से इसको सेव करके प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे कुछ चेंजेस भी करने हैं, आप देख सकते हैं कि एक एक फोटो पे यहाँ पे क्लिक हो रहा है, आप अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे चेंजेस कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे जो भी करना है चेंज कर सकते हो। तो ये तो हो गया आपका। मैं फिर से इसको बंद कर रहा हूँ और यहाँ पे न्यू पे क्लिक करते हैं। I think new पे हो जाएगा अपना। मैंने क्लिक किया यहाँ पे, तो यहाँ पे आपने ये देख लिया था। इसके अंदर मैं आपको दिखा रहा था, ये टी वाला भी देख लो आप एक बारी। टी वाले पे मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद सेम प्रोसेस है, नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पे आपको टेक्स्ट लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आपको टेक्स्ट लिखना है, जो भी लिखना चाहते हो आप। यहाँ पे ऑप्शन है इधर टेक्स्ट लिखने का। यहाँ पे मैंने कर दिया जैसे कि एस कर दिया एंड एंड कर देते हैं, ये मैंने एंड कर दिया और पी कर देते हैं। ये मैंने पी कर दिया, सॉरी पी को मुझे बड़ा लिखना होगा, पी कर दिया। उसके ये कर दिया मैंने, जूम हटा देता हूँ सॉरी। उसके बाद अपने हिसाब से आप ऐसे करके सेट कर सकते हैं, ठीक है। अगर बड़ा करना चाहे तो आप बड़ा कर सकते हैं कुछ ऐसे करके। जो आपका पेज है, पेज साइज़ के ऊपर मैंने इतना बड़ा कर दिया, इसको थोड़ा सा और बड़ा ले लेते हैं। ये मैंने ऐसे करके बढ़ा दिया, ये कर दिया। अब मुझे ये जो शेप लिखा हुआ ना, जो एस लिखा हुआ है, एन लिखा, पी, इसके ऊपर फोटो लगानी है। ये हो गया, नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद ये फिर से पूछा double click to photo, double click किया। मेरे पास फोटो कम है तो मैंने इसको बस सेलेक्ट किया और ओपन कर दिया और ये सारी फोटो आ जाएगी। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे लोडिंग चल रहा है और मैं लोडिंग को थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ। लोडिंग को मैंने ऊपर कर लिया। तो अब पीछे की तरफ देख सकते हैं कि कुछ मैजिक जैसा आपकी फ़ोटो एक एक करके आ रही है और एक एक करके आपकी जो शेप है वो रेडी कर रही है। इस वाले शेप में टाइम लग सकता है क्योंकि एस है, फिर एन है, उसके बाद पी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी शेप रेडी हो रही है। मान लेते हैं कि अगर आपको Collage बनाना है शेप में, जिसके नाम में, या तो जो भी आप ऐसा बना के अगर उसको कटिंग करके उसको फ्रेमिंग करा के देंगे तो बहुत ही ज़्यादा यूनिक हो जाएगा। जैसे कि मैंने आपको पहले स्टार्टिंग में बताया था इस वीडियो के अंदर, इस वाले सॉफ्टवेयर के अंदर हर एक टाइप के ऑप्शंस दिए गए हैं जो मैं आपको बताया जा रहा हूँ इस वक्त। वो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, आप बस देख लें। आप इसको इसको हम लोग थोड़ा सा फॉरवर्ड कर देते हैं, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा। मैं वीडियो को थोड़ा सा क्रॉप कर देता हूँ यहाँ से। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मेरा Collage है शेप वाला, सॉरी शेप वाला नहीं, ये टेक्स्ट वाला, ये मेरा रेडी है। उसको यहाँ पे आप चेंजेस करके देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग को कंप्लीट कर देते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे अभी कंप्लीट पर क्लिक करूँगा तो क्या होगा, यहाँ पे लोडिंग चल रहा है। अब लोडिंग चल के मेरा जो शेप वाला जो सॉरी टेक्स्ट वाला जो बना था वो यहाँ पे आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपका टेक्स्ट वाला जो Collage था वो यहाँ पे रेडी है। अब यहाँ पे आप अगर बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हो यहाँ पे भी आप कर सकते हैं। इधर से ऑप्शंस हैं, ग्रेडियंट्स वाला लगा देते हैं, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, डबल कलर वाला लगा दो, आप जो चाहो वैसे लगा दो। लेकिन इस टाइप का जो Collage होता है ना, इसका जो मज़ा आता है, जो ये लेटर्स है ना, आप इसको पहले तो प्रिंट आउट निकालो, फिर लेटर को कैंची से काट दो पूरा का पूरा, सिर्फ लेटर रखो ऐसे करके और लेटर को फ्रेमिंग करवा दो, ठीक है, लेमिनेशन के साथ। उसके बाद जो इफेक्ट देगा वो घर के अंदर जब दीवार पर लगता है बहुत ही अमेजिंग होता है। तो गाइस ये था, ये हो गया। उसके बाद हम लोग चलते हैं, I think कोई ऑप्शन नहीं बचा अभी, मैं इसको नो कर देता हूँ। सेव आपने देख लिया। ये ब्लैंक तो आपको मैंने बता ही दिया था कि ब्लैंक का मतलब पूरा ब्लैंक ही है, आपको जस्ट नॉर्मली आपको एक एक करके उठा के डालना है। तो ये सारे ऑप्शन इसके अंदर अवेलेबल है जो कि मैंने आपको बता दिए। I hope आप लोगों को समझ आ गया हो। बहुत ही ईजी था, बहुत ही अमेजिंग था। काफ़ी सारे जो ऑटो Collage वाले टेम्पलेट है वो भी बहुत सारे टेम्पलेट है, खुद से भी आप अपने Collage को टेम्पलेट करके वहाँ पे सेव कर सकते हैं, ऑप्शंस वहाँ पे दिया गया है।
जब आप इसमें काम करेंगे तो ऑटोमेटिकली आप सब कुछ सीख जाएंगे। बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है गाइस, दो सौ रुपये का सिर्फ सॉफ्टवेयर है। इस वीडियो के अंदर काफ़ी जगह आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिखाई दिया होगा, वो व्हाट्सअप का नंबर है। व्हाट्सअप के थ्रू मेरे से कॉन्टैक्ट करके आप इस सॉफ्टवेयर को बाय कर सकते हैं। तो I hope guys आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और अपने सारे सोशल मीडिया में इसको शेयर जरूर करें, वहाँ पे इंपॉर्टेंट है ये चीज़। तो I hope guys आप लोग को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें और आपका सोशल मीडिया का कोई अकाउंट है वहाँ पे आप शेयर कर सकते हैं इसको, जिसके व्हाट्सअप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप या जो भी आपका ग्रुप है आप उसमें जरूर शेयर करें। तो गाइस मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पे।
I hope you guys enjoyed the video. If you really did, do not forget to like, comment, share, and of course subscribe to my channel. Thank you so much guys for watching. Love you guys. Mwah. <laughs>